नमस्कार दोस्तों ये वीडियो उनके लिए है जो लोग अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं, यानी कि मोटा होना चाहते हैं और बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं। ये वीडियो स्पेशली मैंने उनके लिए बनाया है और ये प्रोडक्ट भी उसी काम में आता है और बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट देखा गया है और जितने लोगों ने भी इसको इस्तेमाल किया है इससे उन्हें बहुत बेनिफिट मिला है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे mushroom powder के बारे में, MushroomeX mushroom powder के बारे में। इसके फ़ायदे जानेंगे इस वीडियो में और इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, क्या नुकसान हो सकते हैं अगर इसे ज़्यादा दिनों तक लिया जाए, या फिर इसे अगर ज़्यादा दिन से कोई ले रहा है और उसे छोड़ना चाहता है, ठीक है, तो कैसे छोड़ सकते हैं, ये भी इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा आप, ठीक है। तो दोस्तों MushroomeX powder आता है मशरूम वर्ल्ड कंपनी का। इसका MRP है 345 रुपये और इसका ग्राम जो है वेट वो भी देख लेते हैं कितने ग्राम का ये आता है। 100 ग्राम का ये आपको मिलेगा 345 रुपये में, ठीक है। तो दोस्तों ये प्रोडक्ट जो है बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बहुत तेज़ी के साथ आपके वज़न को बढ़ाता है, आपको मोटा करता है। और जिन लोगों के गाल पिचके रहते हैं, यानी कि मुंह पिचका रहता है, मुंह दबा रहता है, भरा नहीं रहता है मुंह, वो लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, उनको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। लेकिन दोस्तों एक बात ज़रूर है कि जैसे आप किसी भी चीज़ का शॉर्टकट इस्तेमाल करते हो तो उसका नुकसान भी होता है। तो ऐसे ही इस प्रोडक्ट का भी कुछ कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, कुछ नुकसान है, वो इस वीडियो में बताऊंगा और कैसे इसको लेना है, सही तरीका क्या है और कैसे इसको छोड़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसका जो इंग्रेडिएंट्स है, जो कंटेंट्स है, उसमें क्या क्या डाले गए हैं, किस कंपोजिशन से इसे बनाया गया है। तो जैसा कि देख सकते हैं आप, इसमें मशरूम है, अश्वगंधा है, सफ़ेद मुसली है, काली मुसली, लाल सन, अदरक, काली मिर्च, जीरा, अजवाइन, काला नमक, सेंधा नमक, मिश्री, पुदीना, लौंग, छोटी हरड़ और बड़ी इलायची। जैसे इसमें बिल्कुल आयुर्वेदिक चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है, किसी भी स्टीराइड का इस्तेमाल नहीं किया गया, किसी भी केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं किया गया है जिसका हमारे शरीर पर नुकसान होता है। तो बिल्कुल आयुर्वेदिक है इसके हिसाब से जो लिखा हुआ है इस पर, ठीक है।
अगर आप इसको लेते हो तो देखिए आपको क्या क्या बेनिफिट होते हैं। सबसे पहला तो आपकी इससे भूख बढ़ जाएगी, जैसा कि इस पर लिखा हुआ है, help to increase your appetite and strengthens your digestion. ये आपके पाचन क्रिया को बढ़ा देता है, पाचन शक्ति को मजबूत कर देता है, यानी कि आप जो कुछ भी खाओगे आपको पचने लगेगा और आपके शरीर को लगने लगेगा। कई लोग कहते हैं ना कि सर मैं बहुत खाता भी हूँ, मतलब अच्छी महंगी महंगी चीज़ें खाता हूँ, घी, दूध, काजू बादाम, जो भी शरीर के लिए फ़ायदेमंद चीज़ें होती हैं, वज़न बढ़ाने के लिए होती हैं, वो सब मैं खाता हूँ, फिर भी मैं मोटा नहीं हो रहा हूँ, मेरे शरीर को नहीं लग रहा है। तो ये क्या करता है कि आपके जो भी आप खाते हो वो शरीर को लगने लगता है अगर इसको लेते हो आप तो। और इस पे लिखा हुआ है कि रिच प्रोटीन आपको मिल जाएगा, जो भी आपके शरीर को आवश्यकता है, जो भी कमी है आपके शरीर में प्रोटीन्स की, वो कमी को ये पूरा कर देता है। फोलिक एसिड की कमी को पूरा करता है और मिनरल्स, जितने भी हमारे शरीर में मिनरल्स होते हैं उसकी अगर कमी होती है उसको भी ये पूरा करता है। विटामिन्स, जितने भी विटामिन्स की कमी होती है हमारे शरीर में उसको ये पूरा कर देता है, ठीक है। साथ ही साथ ये आपके help in developing new healthy tissue and blood cell, ये आपके खून को साफ़ करके नए सेल्स को बनाने में मदद करता है और आपके शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ा देता है, छोटे मोटे रोग आपको नहीं होने देता है। मतलब कि कुल मिला के ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, ठीक है। तो ये तो इसके फ़ायदों की बात हो गई, ठीक है। तो जितने भी लोग ऐसी समस्या से गुजर रहे हैं जिनको खाना नहीं लग रहा है, बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं और मोटा होना चाहते हैं, चेहरे को भरना चाहते हैं, या फिर उनके शरीर में हल्की फुल्की कमज़ोरी रहती है और हड्डियों में दर्द रहता है, वो लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो जिम जाते हैं, बॉडी बना रहे हैं, अपने वेट को बढ़ाना चाहते हैं, वो लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये तो इसके फ़ायदों की बात होगी। अब इसको लेना कैसे वो बता देता हूँ मैं। एक चम्मच इसका लेना है आपने सुबह, एक चम्मच शाम को लेना है। हल्का गुनगुना दूध लेना है आपने, एक गिलास, तकरीबन 200 ml, ठीक है। तो 200 ml दूध लेना है आपने, उबाल लेना है, हल्का ठंडा कर लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, गुनगुना होना चाहिए। उसमें एक चम्मच मिला के आपने मिक्स करके अच्छे से चम्मच से पी लेना है, सुबह और शाम को। खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं और पहले भी ले सकते हैं।
और इसको लेना कितने दिन है दोस्तों, देखिए अगर आप ज़्यादा दुबले पतले हैं और आप इसको ले रहे हैं रेगुलर, ठीक है, आपका वज़न बढ़ गया है, आप हेल्दी हो गए हैं, आपकी सेहत बन चुकी है इसको लेते लेते, और आप इसे बंद करना चाहते हैं, तो आपने क्या करना है, मान लीजिए अगर आपने इसे 3 महीने रेगुलर यूज़ कर लिया, ठीक है, 2 टाइम, फिर आपने इसको धीरे धीरे छोड़ना है, ठीक है, धीरे धीरे यानी कि पहले 2 टाइम लेते थे, फिर 1 टाइम लेना है आपने, फिर 2 दिन के बाद लेना है, फिर आधा चम्मच लेना है 2-3 दिन के बाद, ऐसे आपने धीरे धीरे करके इसको छोड़ना है, यानी कि बंद करना है। मैंने अभी कहा है कि जैसे 3 महीने, तो ज़रूरी नहीं है कि आपने 3 महीने ही लेना है। अगर आपकी सेहत 1-1.5 महीने में ही बन जाती है, जितना आपको ज़रूरत है उतनी बन जाती है, तो आप इसे धीरे धीरे करके बंद कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि 3 महीने के बाद फिर आपने इसको बंद करना है। और जितने दिन आपके डॉक्टर बताए, देखिए वीडियो बनाने का मतलब है सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देना, इसकी नॉलेज देना, ये किस काम में आता है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, ठीक है। तो आपने वीडियो देखकर अपने हिसाब से नहीं लेना है, डॉक्टर को ज़रूर एक बार कंसल्ट कर लेना है, अपने जो आपके फैमिली डॉक्टर हैं उनसे ज़रूर पूछ लेना है आपने, फिर ही इसका इस्तेमाल करना है, अपनी मर्ज़ी से नहीं करना है, ठीक है। तो आप इसे 1 महीना भी ले सकते हैं, 1.5 महीना, 2 महीना, 3 महीना, जितने दिन आपके डॉक्टर बोलें आपको, ठीक है, जितने आपके शरीर को ज़रूरत है उतने दिन ही आप इसके इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। और इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो भी बता देते हैं। देखिए अगर ये आपके वज़न को तेज़ी से बढ़ाता है, ठीक है, तो अगर जैसे आप इसे तो एकदम ही बंद कर दोगे, एकदम आपका ये वज़न को बढ़ा देगा तेज़ी के साथ, और तेज़ी के साथ ही आपके वज़न को नीचे भी गिरा देगा अगर आप इसे तरीके से बंद नहीं करोगे। जैसे आपने आपका वज़न बढ़ गया, 4-5 किलो बढ़ गया, आपने कहा अब मुझे ज़रूरत नहीं है, मतलब अगले दिन से ही बंद कर दिया लेना, तो वो आपको नुकसान कर जाएगा। यानी कि आपका जो वज़न बढ़ा हुआ था, ठीक है, और जो शरीर बन गया था आपका, वो धीरे धीरे बिल्कुल कम होता जाएगा। मतलब बढ़ता तो लेट है, लेकिन जब कम होता है ना तो बहुत तेज़ी के साथ होता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं सबका ऐसा हो, किसी किसी को होता है, किसी किसी को सूट भी कर जाता है, वो मतलब बंद भी कर देते हैं तो उनको ठीक रहता है, बिल्कुल जैसा बन जाता है उनका सेहत वैसे ही बना रहता है, ठीक है। तो कईयों का ऐसे होता है, ठीक है, जल्दी कम हो जाता है वज़न। तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं, एक तो इससे जो हड्डियों का जो है कमज़ोर होना पाया गया है, ठीक है। और आपके शरीर में ग्लूकोज़ की मात्रा को भी ये बढ़ा देता है, ठीक है। ग्लूकोज़ की मात्रा बढ़ती है तभी इंसान मोटा हो जाता है, ठीक है। तो इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना। इस पे लिखा हुआ है ये 100% आयुर्वेदिक है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फिर भी इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना, ठीक है। तो रेगुलर यूज़ ना करें, ऐसे नहीं कि आप 6 महीने 7 महीने साल भर यूज़ करें। जितने दिन डॉक्टर बताएं आपकी सेहत बन जाती है, फिर इसे धीरे धीरे बंद कर सकते हैं आप। जैसा कि मैंने बताया था आपको, पहले 2 दिन छोड़ना है, वो एक दिन छोड़ना है, 2 टाइम की जगह पे एक टाइम कर देना है, फिर एक दिन छोड़ के करना है, फिर 2 दिन छोड़ के लेना है, फिर 3 दिन 5 दिन, ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके आपने इसे बंद कर देना है। क्योंकि आप इसे एकदम से बंद करोगे तो आपकी हालत पहले से भी बुरी हो जाएगी। मैंने कई लोगों को देखा है ऐसे, ठीक है। बहुत ही मशहूर प्रोडक्ट है ये, ठीक है। बहुत ईज़िली मिल जाता है, ख़ास करके मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, यूपी, एमपी, बिहार, इन राज्यों में इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और बहुत ही आसानी के साथ ये आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। लेकिन आप जब भी इस्तेमाल करें डॉक्टर की सलाह के साथ ही इस्तेमाल करें, ठीक है। क्योंकि देखिए मेडिसिन है ये भी, ज़रूरी नहीं कि देखिए इस पर आयुर्वेदिक लिखा हुआ है तो कोई नुकसान नहीं करेगा। आप पहले से कोई दवाइयाँ ले रहे हैं या फिर आपको कोई गंभीर बीमारी है पहले से, जैसे कि ब्लड प्रेशर, शुगर की है, हार्ट की प्रॉब्लम है, तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए इसको इस्तेमाल करने से पहले, ठीक है। और जो मैंने डोज़ बताई है आपको, जो खुराक बताई है, वो बड़ों के लिए है, अडल्ट के लिए डोज़ बताई है, और बच्चों के लिए डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करना चाहिए। बच्चों को शायद ये इसे नहीं देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये अडल्ट के लिए डोज़ इसमें लिखी हुई है, अडल्ट के लिए ही इसे बनाया गया है और 15 साल से ऊपर तक के बच्चों को वैसे दे सकते हैं इसे, ठीक है। ज़्यादा छोटे बच्चों को नहीं देना है मेरा मतलब, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को जो सब्सक्राइब कर दीजिए और जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सब लोगों को इसके बारे में पता लग सके और जो लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं उनको कैसे इसका बंद करना है, इसको कैसे छोड़ना है, कैसे साइड इफ़ेक्ट से बचना है, सब पता लग सके। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।